Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज हम बात करेंगे कुछ स्टॉक के बारे में। अगर ये, ये स्टॉक तो मुझे लगता है आपके पोर्टफोलियो में रहेगा ही, क्योंकि ये बहुत फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। ये हर किसी का पोर्टफोलियो में होता है। ये पोर्टफोलियो में अगर आपका रहेगा, ये स्टॉक को अभी आप सेल करने का कोई गलती मत करना, क्योंकि जहाँ पे निफ्टी अभी ऑल टाइम हाई के पास में चल रहा है, अभी 17,900 के पास में चल रहा है, लेकिन आज सच अगर हम देखेंगे ये स्टॉक में इतना बड़ा सा अभी रैली नहीं आया है, ठीक है। तो इस हिसाब से ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में रखना चाहिए, अभी बिल्कुल भी सेल मत कीजिए। जहाँ पे इतना बड़ा अच्छा कंसोलिडेशन था तो उस टाइम पे भी हम होल्ड करके रखे थे, तो अभी ये स्टॉक को सेल करने का कोई रीजन नहीं है। देखिए, ये जो पहला स्टॉक के बारे में बात कर रहा हूँ, ये एच डी एफ सी के बारे में बात कर रहा हूँ, जो कि हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन है। अगर ये स्टॉक के बारे में हम देखेंगे, इसका फाइनेंशियल रिजल्ट भी आ चुका है, ठीक है। अगर एच डी एफ सी के बारे में एक बार फाइनेंशियल रिजल्ट देख के फिर उसके बाद में हम डिसीजन लेते हैं ये कौन सा लेवल तक जा सकता है। ये एक लार्ज कैप स्टॉक है, 5,24,000 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर इसका प्रॉफिट हम देखते हैं, लास्ट चार क्वार्टर का प्रॉफिट जो है 20,000 करोड़ का प्रॉफिट है, ठीक है। अगर इसी हिसाब से हम देखते हैं, ये मार्केट लीडर कंपनी है, ठीक है, ये मार्केट लीडर कंपनी है, तो प्रमोटर प्लेज भी जीरो है। अगर यहाँ पे इस क्वार्टर का प्रॉफिट देखते हैं सितंबर का, सितंबर का सेल्स पहले एक बार देख लीजिए, जो कि 34,000 का पिछला सितंबर में सेल्स था, अभी 38,000 का सेल्स है। तो अगर हम प्रॉफिट भी देखते हैं, प्रॉफिट एक 4,600 करोड़ का लास्ट सितंबर में था, अभी 5,200 करोड़ का प्रॉफिट है। तो प्रॉफिट अभी ईयर ऑन ईयर भी ग्रोथ दिखा रहा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर से भी ग्रोथ दिखा रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से कंपनी एक फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। अगर यहाँ पे हम प्रोमो एफ आई का होल्डिंग भी देखेंगे, यहाँ पे देखिए 71.795 का एफ आई के पास में होल्डिंग है और पब्लिक के पास में sixteen point nine percent nine, sixteen point, sixteen point eight five percentage का होल्डिंग है और गवर्नमेंट के पास में 0.14 परसेंटेज का होल्डिंग है और यहाँ पे जो रिटेलर पब्लिक होते हैं उनके पास में 11 परसेंटेज का होल्डिंग है। ये एक स्टॉक है, अगर आपके पोर्टफोलियो में रहेगा ना तो ये आपको कभी भी लॉस नहीं होगा आपका पोर्टफोलियो, भले आपका रिटर्न इतना ज़्यादा नहीं मिल सकता है लेकिन लॉस कभी नहीं होगा। बेटर देन एफडी आपको रिटर्न मिल सकता है, इसमें तो विदाउट शॉक में आपको मिल सकता है। और ये मार्केट लीडर है और रिस्क फ्री है। ये जो इन्वेस्टमेंट ये स्टॉक में अगर आपका रहेगा, ये आपका रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। इसका ट्रैक रिकॉर्ड भी बढ़िया है, क्योंकि अगर आप देखते हैं तो अभी इसका बहुत, देखिए इसका एक ट्रैक रिकॉर्ड देखिए, अप ट्रेंड स्टॉक है, कभी प्रॉब्लम नहीं आया है, ठीक है। तो ऐसा स्टॉक में अगर आप बने हुए हैं, अभी एक टेक्निकल लेवल यहाँ पे निकल करके आता है, क्योंकि जिस हिसाब से प्रॉफिट पोस्ट किया है यहाँ पे अगर हम देखेंगे ना, यहाँ पे आपको भी समझ में आ जाएगा। तो मैं जो बोलना चाह रहा हूँ, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन था, आपने देखा होगा काफ़ी सारा स्टॉक में जहाँ पे इतना बड़ा सा कंसोलिडेशन होता है ना, जितना डेप्थ लगा होता है तो उसके बाद में उतना एक ये बनाता है, ठीक है, उतना हाई बनाता है। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे अगर इसका लोएस्ट पार्ट अगर हम देखते हैं, यहाँ पे लोएस्ट लेवल से लेके अगर हम हाईएस्ट लेवल तक चलते हैं, यहाँ पे देख लीजिए कितना परसेंटेज का अभी इसका टारगेट जो आपको मिल सकता है, ठीक है। इसका जो टारगेट आपको आएगा, तो अगर आपको longterm होल्डिंग करना है तो कर लीजिए, अगर आपको swingtrade में प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते हैं तो आप ज़रूर ये लेवल तक इंतजार कीजिए, जो कि three thousand three hundred, three hundred ninety का लेवल है, जो कि 3400 के नियरेस्ट लेवल है। तो यहाँ तक स्टॉक जरूर जा सकता है, ठीक है। आप ये स्टॉक को होल्ड कीजिए, अभी सेल करने का कोई रीजन नहीं है। आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है अभी सेल करके निकल जाए, क्योंकि यहाँ पे एक बार रेजिस्टेंस फेस किया है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फेस किया है। आप अगर ऐसा सोच रहे हैं तो स्टॉक को एक बार होल्ड करके चलिए, हो सकता है आपको 1 मंथ 2 मंथ्स लग जाए, 3 मंथ्स लग भी जाए, क्योंकि आपको यहाँ पे भी 18% का गेन है। अगर आपने यहाँ पे अगर पोजीशन बना के बैठे हुए हैं इतना दिन से, अभी स्टॉक को अगर सेल करेंगे इतना ज़्यादा प्रॉफिट भी नहीं है, आपका टाइम पीरियड कितना जा चुका है, ठीक है। अभी जहाँ पे आपको 8 मंथ्स जा चुका है तो ये स्टॉक को होल्ड करना चाहिए मेरे हिसाब से। यहाँ पे के 18% का गेन यहाँ पे आपको इजीली मिल सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि H D F C M C है। फ्रेंड्स अगर ये आपका पोर्टफोलियो में है तो आप होल्ड करके चलिए। यहाँ पे एक बढ़िया सा स्टॉक है, ठीक है ना, मार्केट लीडर है, इसमें कोई हमें डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस स्टॉक में अभी देखिए, अभी H D F C group का अभी स्टॉक भागा नहीं है, ठीक है, अभी कंसोलिडेशन चल रहा है। ऐसा हो सकता है थोड़ा दिन में ये स्टॉक भागने लगेगा और बाकी जो काफ़ी सारा स्टॉक ऑल टाइम हाई पे है वहाँ पे करेक्शन स्टार्ट होगा, ठीक है, वहाँ पे काफ़ी दिन तक कंसोलिडेशन चल सकता है। लेकिन यहाँ पे जितना कंसोलिडेशन है तो यहाँ पे यहाँ पे बड़े-बड़े इन्वेस्टर यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट करेंगे, तो ये स्टॉक को ऊपर तक भगा के लेके जाएंगे, ठीक है ना। ये जो स्टॉक है तो यहाँ पे कोई फंडामेंटली कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसका प्रॉफिट भी आ चुका है। अगर हम देखेंगे इसका एक बढ़िया सा प्रॉफिट भी आया है कि 2% का यहाँ पे प्रॉफिट भी राइज हुआ है। तो इतना बड़ा सा कोरोना का स्थिति में भी स्टॉक में अच्छा सा प्रॉफिट दिखा रहा है, तो लॉस तो नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देखिए 344 करोड़ का प्रॉफिट आया है। लास्ट क्वार्टर, क्वार्टर में अगर हम देखेंगे 338 करोड़ का प्रॉफिट था। प्रॉफिट में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेल्स भी बढ़िया है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग में अगर देखते हैं, होल्डिंग एक 68% का होल्डिंग है प्रमोटर का, और यहाँ पे एफ I के पास में eight point nine, nine percentage का होल्डिंग है, डी I के पास में 7% का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 14% का होल्डिंग है, ठीक है। ये स्टॉक में बने रहिए, आपको एक बढ़िया सा रैली देखने को मिल सकता है कुछ दिन में। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि H D F C bank है। फ्रेंड्स अगर ये स्टॉक में आपका पोजीशन बना हुआ है, यहाँ पे एक कप विद हैंडल का पैटर्न बना हुआ है, sorry reverse head and shoulder pattern बना हुआ है, तो ये स्टॉक में आप बने रहिए, एक बढ़िया सा आपको गेन दे सकता है। अगर आप यहाँ पे एंट्री किए हुए हैं, देखिए आपको टाइम पीरियड कितना आपका यहाँ पे टाइम करेक्शन हो चुका है, यहाँ पे कितना बड़ा सा टाइम करेक्शन हो चुका है, ठीक है। टाइम करेक्शन का हिसाब से अगर देखेंगे, अगर आपको पोजीशन बनाना है तो फिर ठीक है, यहाँ पे एक और एक कप बनाएगा तो उसी टाइम पे पोजीशन बना लीजिए, क्योंकि स्टॉक तो ऐसे ही आ रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप पोजीशन बना के चल सकते हैं, ये जो लेवल है तो इस लेवल पे आप पोजीशन बनाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। 1550 का लेवल पे आप पोजीशन बना के चल सकते हैं।
अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है तो यहाँ पे पोजीशन बना के चल सकते हैं, लेकिन इसका जो अगर आप पहले से इन्वेस्टमेंट करके रखे हुए हैं swingtrade पे, तो आपको बिल्कुल ये स्टॉक को यहाँ तक लेके चलना चाहिए, जो कि 1880 से लेके 1900 लेवल तक इजीली ये स्टॉक दिखा सकता है, जो कि आपको सिक्स मंथ्स के अंदर इसका टारगेट आ सकता आ सकता है। सिक्स मंथ्स क्या हो सकता है, थ्री मंथ्स में भी आ जाए, क्योंकि इसका कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। ये H D F C group का स्टॉक है। अगर हम इसका प्रॉफिट भी देखते हैं, देख लीजिए इसका प्रॉफिट अगर हम देखते हैं, एक लार्ज कैप स्टॉक है, एट लाख एटी थाउजेंड का मार्केट कैप है। इसका अगर पी देखते हैं ट्वेंटी फाइव का पी है, और प्रॉफिट देखिए लास्ट चार क्वार्टर में थर्टी टू थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट देखते हैं, यहाँ पे लास्ट क्वार्टर में जो था रेवेन्यू था थर्टी वन थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू था, अभी थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू है। अगर हम यहाँ पे प्रॉफिट देखते हैं, यहाँ पे सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड करोड़ का प्रॉफिट था, अभी देखिए नाइन थाउजेंड नाइन्टी सिक्स करोड़ का प्रॉफिट है। एक प्रॉफिट में एक बढ़िया सा जंप यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है ना। तो इसी हिसाब से स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेके चलना चाहिए मेरे हिसाब से। ये आपको नाइनटीन नाइनटीन हंड्रेड का लेवल जरूर दिखा सकता है, यहाँ पे नाइनटीन हंड्रेड का लेवल जरूर दिखा सकता है। इसमें मैंने एक टारगेट भी देखा था, एक ब्रोकर का भी टारगेट था। अगर हम इसमें जाके देखते हैं टिकट टिप में आपको मिल जाएगा इसका टारगेट, ब्रोकर का क्या टारगेट दिया हुआ है। जियोजीत फाइनेंस का मैंने देखा था, इसमें एक टारगेट निकला है। आप यहाँ पे न्यूज़ में आ जाएंगे, न्यूज़ में जब आएंगे तो यहाँ पे आपको एक टारगेट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अगर हम जाएंगे तो यहाँ पे आपको टिकट टिप में भी मिल जाएगा, जो कि buy H D F C bank target nineteen hundred thirty one, one week पहले मनी कंट्रोल पे जियोजीत का एक यहाँ पे एक टारगेट निकला था, तो ठीक है ना। तो इसी हिसाब से अगर हम देखते हैं हमारा टेक्निकल टारगेट भी वही निकल करके आता है, ठीक है, हमारा एक टेक्निकल टारगेट भी वही निकल करके आता है। तो इस हिसाब से आप स्टॉक को होल्ड कीजिए, वो लेवल तक होल्ड कीजिए। आपको नाइनटीन हंड्रेड का लेवल और भी टेक्निकल चार्ट पैटर्न में भी वही दिखा रहा है, तो वहाँ तक जा सकता है। अभी आपको इमीडिएटली सेल करने का कोई ज़रूरत नहीं है। फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, ये किसी को कुछ बोलने की ज़रूरत भी नहीं है। और एक स्टॉक देख लीजिए जो कि यहाँ पे मुझे ये लगता है कि अंडर वैल्यू है, क्योंकि ये एक स्टॉक में जहाँ पे निफ्टी में इतना बड़ा सा रैली आ चुका है, ये एक फाइनेंस सेक्टर है और यहाँ पे इंश्योरेंस सेक्टर में इतना बड़ा सा रैली नहीं आया। जहाँ पे अगर आप देखेंगे ये बजाज फाइनेंस का सारे स्टॉक भाग रहे हैं, सारे स्टॉक भाग रहे हैं, ऑल टाइम हाई पे हाई लगा रहे हैं, ठीक है ना। तो ये H D F C group का स्टॉक अभी तक चलना स्टार्ट नहीं हुआ है, जब चलना स्टार्ट करेगा तो यहाँ पे भी इसका भी ऑल टाइम हाई लगेगा, ठीक है ना। लेकिन अभी हमें पेशेंस दिखाने की ज़रूरत है, अभी होल्ड करने की ज़रूरत है, अभी कोई दूसरा हम सोच भी नहीं सकते हैं ये स्टॉक में, ठीक है। आप होल्ड करके चलिए, बढ़िया सा रिटर्न आपको मिल सकता है। अभी सेल करने का बिल्कुल भी गलती मत कीजिए, ठीक है। इसका एक जो लेवल मैं आपको बताना चाहूँगा, ये लेवल तक आप बिल्कुल इस स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं, एक अच्छा सा रिटर्न आपको मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक बढ़िया सा पैटर्न डेवलप हो रहा है। अगर आप टेक्निकली आपको थोड़ा सा अगर मालूम रहेगा मेरे हिसाब से, आपको तो पता होगा क्योंकि काफ़ी दिन से आप भी जुड़े हुए हैं इस चैनल पे।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक रिवर्स हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है, ठीक है ना। तो इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे जितना बड़ा सा डेप्थ निकल रहा है ना, तो वो डेप्थ को अगर हम लेके यहाँ पे जितना बड़ा सा डेप्थ है वो डेप्थ को अगर हम यहाँ पे लेके लगाते हैं तो यहाँ पे इसका टारगेट निकल जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए ये जो टारगेट आपका निकलेगा, ये स्टॉक अभी बिंदास यहाँ तक जा सकता है। अगर आपको होल्ड करना है तो ये लेवल तक बिंदास होल्ड करके चल सकते हैं। अगर आप बाय भी करना चाहते हैं तो बाय करके भी चल सकते हैं। अभी एक जो लेवल पे अभी चल रहा है तो इस लेवल से और कितना परसेंटेज का पोटेंशियल अभी बचा हुआ है वो भी एक बार देख लीजिए। अभी जो लेवल पे चल रहा है अभी यहाँ से थर्टी फोर परसेंटेज का गेन अभी बचा हुआ है, थर्टी फाइव परसेंटेज का गेन आपको मिल सकता है अभी जो सेवन हंड्रेड का लेवल से अगर बाय करके चलेंगे तो। ये जो आपका टाइम पीरियड रहेगा, हो सकता है नाइन मंथ्स लग जाए, हो सकता है टेन मंथ्स लग जाए, ठीक है, लेकिन ये टारगेट अचीव हो के ही रहेगा, ठीक है ना। ये बहुत बढ़िया सा एक कंसोलिडेशन में जा चुका है स्टॉक, तो अभी बढ़िया सा ग्रोथ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसका। अगर हम प्रॉफिट देखेंगे तो प्रॉफिट भी बढ़िया सा प्रॉफिट अभी आ, इसमें प्रॉफिट में थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ है शायद H D F C life में। इसका प्रॉफिट तो आ चुका है। प्रॉफिट में देखिए यहाँ पे सेल्स में एक बढ़िया सा सेल्स हुआ है, सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड करोड़ का सेल्स था पिछला सितंबर में, अभी ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का सेल्स हुआ है। सेल्स में बढ़िया सा ग्रोथ दिखा रहा है। यहाँ पे प्रॉफिट में थ्री ट्वेंटी एट करोड़ का प्रॉफिट लास्ट क्वार्टर में था लास्ट सितंबर में, अभी अगर देखते हैं टू सेवेंटी सिक्स करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट में थोड़ा सा डिक्लाइन है तो, लेकिन स्टॉक कोई बुरा नहीं है, आप होल्ड करके चलिए, बढ़िया सा आपको आने वाले दिनों में बढ़िया सा एक गेन मिल सकता है। स्टॉक में बहुत बड़ा सा रैली आ सकता है, ठीक है, अच्छा सा स्टॉक है। अभी सिक्स नाइन्टी सिक्स में चल रहा है। अभी अगर आपको बाय एंड डिप्स का स्ट्रेटेजी अप्लाई करना है कर सकते हैं। अगर longterm पोर्टफोलियो है तो अभी ऐसा ही आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के पास में भी है, कंसोलिडेशन में काफ़ी दिन का कंसोलिडेशन अगर हम देखेंगे एक साल पहले भी आपको यही प्राइस पे चल रहा था, ठीक है ना, पिछले साल नवंबर में भी वही है करंट लेवल पे ट्रेड हो रहा था। तो इस हिसाब से ये लेवल से आप बाय करके चल सकते हैं, बढ़िया सा स्टॉक है। फ्रेंड्स अगर अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं, वीडियो को लाइक नहीं किए, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। फ्रेंड्स आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन बिल्ड करता है एक अच्छा सा वीडियो बनाने के लिए। वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो देखने के बाद में फ्रेंड लोग के साथ में भी शेयर कीजिए। आपका एक शेयर मेरे को एक अच्छा मोटिवेशन बिल्ड करता है, ठीक है। आपका फ्रेंड्स लोग को भी शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया देख रहे हैं चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के बारे में, ठीक है। ये एक फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। ये स्टॉक को आपको सेल करने का रीजन नहीं है। अगर आपका longterm का पोर्टफोलियो है, ये सब आपको एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है। आप बाय ऑन डिप्स का स्ट्रैटेजी अप्लाई करके चल सकते हैं, क्योंकि जहाँ पे ऑल टाइम हाई पे चल रहा था, मैं आपको हमेशा रोक रहा था कि ये सब स्टॉक में इन्वेस्टमेंट मत करो, बजाज फाइनेंस हुआ, बजाज फिनसर्व हुआ, उस टाइम पे रोक के आ रहा था। लेकिन इस स्टॉक को भी मैंने आपको अवॉइड किया था, लेकिन अभी आपको मौका दे रहा है, अभी आप बाई करके चल सकते हैं, ठीक है। जिस टाइम पे बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व में अपॉर्चुनिटी आएगा उस टाइम पे मैं जरूर आपको बता दूंगा, ठीक है ना। तो लेकिन अभी इसमें अपॉर्चुनिटी है, अभी आप बाई करके चल सकते हैं longterm पोर्टफोलियो के लिए। अगर आपको swingtrade के लिए लेना है तो भी लेके चल सकते हैं। ऐसे सब स्टॉक में अगर swingtrade के लिए लेंगे और जो आप जो बता रहे हैं कि वन मंथ्स का टारगेट के लिए कौन सा स्टॉक लेना है, टू मंथ्स का टारगेट के लिए कौन सा स्टॉक लेना है, फ्रेंड्स मैं बीच बीच में बताता रहता हूँ, जहाँ पे बहुत बड़ा सा पोटेंशियल बचा हुआ है ना, आप उसी को ही कंसिडर करके चल सकते हैं। जैसे कि H D F C life हुआ, मैंने आपको बताया वहाँ पे थर्टी फाइव परसेंटेज का गेन बचा हुआ है, उसको बाई करके चलेंगे तो टेन परसेंट का ईजिली आपको मिल जाएगा। ये स्टॉक देखिए, यहाँ पे अभी एक बहुत बड़ा सा अभी पोटेंशियल बचा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे ये स्टॉक बहुत आगे तक जा सकता है। कैसे आपको पता, आप बोलेंगे आपको कैसे पता है, यहाँ पे देखिए ना, अगर आप देखेंगे तो यहीं से आपको भी पता चल जाएगा। आप देखिए यहाँ पे बढ़िया सा एक पैटर्न बिल्ड हो रहा है जो कि कप विद हैंडल है, ठीक है। अगर आप यहाँ से भी देखेंगे एक बढ़िया सा एक ब्यूटीफुल एक कप बना हुआ है, यहाँ पे एक बढ़िया सा हैंडल भी बन रहा है और एक हैंडल बन रहा है, ठीक है। ये स्टॉक कहाँ तक जाएगा, कहाँ तक जाएगा देख लीजिए, कहाँ तक जाएगा एक बार। यहाँ से इसका जो डेप्थ है ना, तो डेप्थ हम मेजर कर लेंगे यहाँ से, ठीक है, मेजर करके यहाँ पे ले आएंगे। तो ये स्टॉक आपको 1900 के रेंज पे ज़रूर जा सकता है, ठीक है। हो सकता है जा सकता है, लेकिन आपको इमीडिएटली आप बोलेंगे इमीडिएटली वन मंथ्स में चला जाएगा, ऐसा नहीं है। वन मंथ्स का टारगेट ये नहीं है, हो सकता है थ्री मंथ्स भी लग जाए, क्योंकि काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है। मुझे लग रहा है थ्री मंथ्स में ये टारगेट आपका अचीव हो सकता है। अगर थ्री मंथ्स के लिए आपको पोजीशन बनाना है तो ये एक बढ़िया सा स्टॉक है, ये स्टॉक में अगर पोजीशन बनाएंगे आपका पैसे बिल्कुल सुरक्षित है, ठीक है। थ्री मंथ्स क्या, मुझे लगता है सिक्स मंथ्स भी अगर लग जाए फिर भी कोई बुरा नहीं है। आपको ट्वेंटी सिक्स परसेंटेज का गेन मिल रहा है फ्रेंड्स। कहाँ पे आपको एफडी में ट्वेंटी सिक्स परसेंटेज का गेन मिलता है? और ये smallcap stock भी नहीं है, ये भी तो आप सोच के चले ना, लार्ज कैप स्टॉक है, आपका पोर्टफोलियो बहुत डाइवर्सिफिकेशन रहेगा और यहाँ पे इतना बड़ा सा फॉल भी नहीं आ सकता है। जहाँ पे हम स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट करते हैं वहाँ पे दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट करेक्शन आ ही जाता है। जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे आरती ड्रग्स में मेरा भी नेगेटिव में रिटर्न है, काफ़ी सारा स्टॉक है स्मॉल कैप में, वो तो हो ही जाता है। दस परसेंट पंद्रह परसेंट वो एक नेचुरल नेगेटिव रिटर्न आ ही जाता है हम बाय करके चलने के बाद भी। लेकिन ये स्टॉक में इतना बड़ा सा आपको नेगेटिव रिटर्न नहीं मिलेगा। ये स्टॉक में आप बिंदास पोजीशन बना के चल सकते हैं, ट्वेंटी सिक्स परसेंट का गेन आपको सिक्स मंथ्स में मिल सकता है। लेकिन अगर आपको शॉर्ट टर्म नजरिया है, अगर आप चाहते हैं कि मुझे थ्री मंथ्स में रिटर्न चाहिए, तो वन मंथ में रिटर्न चाहिए, स्टॉक में पोजीशन बनाइए ना, तो क्या प्रॉब्लम है। यहाँ तक चलिए, यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस है रेजिस्टेंस तक चलिए, एक नाइन टेन परसेंट का गेन आपको one two one month two months में मिल जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आप चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करना चाहूँगा, जो कि अगर आपका पोर्टफोलियो में स्टॉक है, अभी आपको सेल करने का अभी थोड़ा सा रुक सकते हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ा सा कंसोलिडेशन यहाँ पे भी हो चुका है। देखिए जब इतना बड़ा सा कंसोलिडेशन हुआ है ना, तो ये स्टॉक का आप होल्ड करके चलिए। आप बोले, लेकिन एक चीज़ है, मैं आपको जो टेक्निकल टारगेट बता रहा हूँ, ऐसा कोई गारंटी नहीं है कि वो स्टॉक वहाँ पे रुकेगा। ऐसा हो सकता है वहाँ तक जाने के बाद में वहाँ से भी रॉकेट हो सकता है, लेकिन आपको रिग्रेट नहीं होना चाहिए कि स्टॉक का टारगेट, टारगेट में हमने सेल कर दिया उसके बाद में स्टॉक भागे जा रहा है, ऐसा कोई नहीं है। क्योंकि मैं जहाँ पे स्टॉक एक बार सेल कर देता हूँ उसके बाद में मुड़ के भी वो स्टॉक को देखता नहीं हूँ जब तक मेरा लेवल पे बाइंग लेवल नहीं आता। बाइंग लेवल जब आएगा तब वो स्टॉक में फिर एंट्री करूँगा, ठीक है ना।
बाइंग लेवल जब तक नहीं आएगा तब तक उस स्टॉक को मुझे देखना भी नहीं है। रिग्रेट कभी भी नहीं करना है। कोई स्टॉक को सेल करने के बाद में रिग्रेट कभी भी नहीं करना है कि स्टॉक सेल करने के बाद में अगर मैं होल्ड करता तो मुझे इतना परसेंटेज का प्रॉफिट होता। नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं करना, नहीं तो फिर आपको बहुत प्रॉब्लम होगा आगे, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए, ये स्टॉक में अगर आप बने हुए हैं, अभी आप इस स्टॉक में हैं, इसमें आपका ये एस बी आई लाइफ में ये स्टॉक का टारगेट आपको यहाँ पे देखिए काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन हो चुका है, रिवर्स हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी बना हुआ है, अभी 1180 के पास में चल रहा है। अभी आप इस स्टॉक में बने रहिए, आपको इमीडिएटली सेल करने की जरूरत नहीं। ये स्टॉक का जो प्राइस है आपको यहाँ पे 1500 का प्राइस तक जा सकता है। इसके लिए हो सकता है आपको थोड़ा सा टाइम लग जाए, ठीक है, हो सकता है आपको थ्री मंथ्स लग जाए, लेकिन आप स्टॉक में बने रहिए। अगर आपको पोजीशन बनाना है, मैं आपको अवॉइड करूंगा, क्योंकि अभी पोजीशन मत बनाइए, क्योंकि ऑलरेडी 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर आ चुका है, तो यहाँ पे ब्रेकआउट भी हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे जहाँ पे हम यहाँ पे देखें, यहाँ पे देखिए ना, यहाँ पे एक बढ़िया सा ब्रेकआउट भी तो हुआ है, देखिए ना, यहाँ पे अच्छा सा ब्रेकआउट हुआ है ना, चार पांच कैंडल लगातार बना है, तो इसी हिसाब से ये स्टॉक का टारगेट बिल्कुल आ सकता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें बने रहिए। अगर हम इसके में देखेंगे, इसमें एक प्रॉफिट भी बढ़िया सा प्रॉफिट आया है, ठीक है। एस बी आई लाइफ में अगर हम देखते हैं, यहाँ पे एक, एक लाख करोड़ का मार्केट कैप है, एक लाख अठारह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। इसका अगर प्रॉफिट हम देखते हैं, यहाँ पे टू फोर्टी सेवन करोड़ का प्रॉफिट है। सेल्स में देखिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ का सेल्स है, ठीक है। सेल्स में बढ़िया सा एक इम्प्रूवमेंट हुआ है। अगर हम प्रॉफिट में देखेंगे तो प्रॉफिट भी एक बढ़िया सा यहाँ पे टू फोर्टी सेवन करोड़ का प्रॉफिट है। अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो यहाँ पे टेन परसेंट का इम्प्रूवमेंट है। अगर ईयर ऑन ईयर देखेंगे थोड़ा सा डिक्लाइन है, लेकिन स्टॉक को होल्ड करके चलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा सा आपको मूवमेंट दिखा सकता है टेक्निकल के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो, ठीक है। यही स्टॉक था। ये स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में है तो होल्ड करके चलिए बिंदास, आपको सेल करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सबका टाइम आता है। ऐसा नहीं कि रिलैक्सो भाग रहा है, बाटा भाग रहा है तो हमारा टाइम नहीं आया, ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिए, ठीक है। हर एक का टाइम आएगा। आप जब फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक ने आपने बाय करके रखे हुए हैं तो आप अगर सेल कर देंगे तो फिर कल आप पछतावा करेंगे, फिर रिग्रेट करेंगे कि मैंने यार सेल कर दिया, उसके बाद में स्टॉक भागे जा रहा है। आप सेल करेंगे उसके नेक्स्ट वीक से भागना चालू हो जाएगा। ऐसा काफ़ी बार होता है, सबके साथ में होता है, आपके साथ में भी हो सकता है। तो इसलिए होल्ड कीजिए, थोड़ा सा पेशेंस के साथ में बैठे रहे, पैसा मिलेगा, ठीक है। अगर पेशेंस के साथ में बैठे रहेंगे तो ही आप पैसे कमा पाएंगे मार्केट से swingtrade करके। कि हम तो डायरेक्टली मार्केट के साथ में तो पूरा जुड़े हुए नहीं है ना, पूरा आठ को आठ घंटा। ऐसा होगा तो फिर हमें फिर प्रॉब्लम होता है कि बार बार बोरियत होता है, बोरिंग लगेगा कि यार मार्केट से प्रॉफिट नहीं आ रहा है। लेकिन हम तो जॉब के साथ में कर रहे हैं ना, हम तो कोई दूसरा काम भी कर रहे हैं साथ में, ये तो हमारा पार्ट टाइम है। अगर फुल टाइम है तो हम प्रोफेशनली ट्रेडिंग ट्रेनिंग लेके कर सकते हैं, इंट्राडे एफ एन ओ वो सब। लेकिन हमें वो सब के चक्कर में नहीं पड़ना, हमें इन्वेस्टमेंट करना है, swingtrade करना है, अच्छा सा गेन लेना है, पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन करके रखना है, ठीक है। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो से थोड़ा सा आपको फायदा होता है, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।